Indore में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अखिल भारतीय महिला साहित्य समागम का आयोजन प्रसिद्ध news portal Ghamasan dot com और वामा साहित्य मंच के संयुक्त तत्वावधान में किया जा रहा है। इसी समागम के दौरान डॉक्टर अंजली चिंतामणि ने अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा कि विश्व में हिंदी की वैश्विक स्थिति और उसके विकास पर उनका कहना है कि जो भी लोग मॉरिशस सहित विदेशों में गए, उन्होंने वहाँ पर हिंदी के विकास के साथ साथ भारतीय संस्कारों को भी वहाँ पर फैलाया। उन्होंने कहा, मैं शुरू से इससे जुड़ी हुई हूँ। मॉरिशस में हिंदी संस्थान के माध्यम से हिंदी के विकास कार्य चल रहे हैं। हिंदी के विकास के लिए अभी तक ग्यारह विश्व हिंदी सम्मेलन हो चुके हैं। मॉरिशस में विश्व हिंदी सचिवालय कार्य कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद हमें एक सेतु की आवश्यकता है ताकि सामूहिक रूप से कार्य किया जा सके। उन्होंने कहा, विश्व के एक सौ अस्सी विश्वविद्यालयों में हिंदी की पढ़ाई कराई जा रही है।
मूल रूप से जब भी मॉरिशस की बात होती है तो जब हमारे भारतीय यहाँ से अठारह सौ चौंतीस से मैं कहूँगी निकलकर जब मॉरिशस पहुँचे थे और बाकी जितने प्रवासी देश थे जैसे Fiji, Guyana, Suriname, Trinidad, Tobago, ऐसे करके साउथ अफ्रीका, तो जहाँ जहाँ भी वे गए थे अपने अंश को लेकर उन्होंने उसका सिंचन वहाँ पर किया। तरह तरह से अपने धर्म ग्रंथों को लेकर वे वहाँ पहुँचे, रामचरितमानस को लेकर रामायण पाठ किया, वहाँ की सूक्तियाँ बच्चों को सिखाई और इसी तरह धीरे धीरे आज बड़ी बड़े समृद्ध रूप में भाषा का विकास हो चुका है। यहाँ पर मैं स्पष्ट करूँगी कि हिंदी जो हमारी भाषा है वह पहले से अंतर्राष्ट्रीय हो चुकी है। मतलब अभी जो हमारी स्थिति है, भारत, मॉरिशस और पूरे विश्व में हिंदी अंतर्राष्ट्रीय है। अंतर्राष्ट्रीय इस वजह से है क्योंकि कहा जाता है जो भाषा बोली जाती है, पढ़ी जाती है, जो भाषा नज़र में आती है, जो दिखती है, जिसका व्यवहार होता है और भारत देश से इतर जो अन्य देशों में होता है, तो वहीं पर तो हिंदी अंतर्राष्ट्रीय बन ही जाती है। तो बस दो पंक्तियों में मैं आरंभ तो नहीं करूँगी, लेकिन हमारे यहाँ एक इस होम में हिंदी को आगे बढ़ाने के लिए जिन्होंने अपनी आहुति दी है वे हैं ब्रजेंद्र कुमार भगत मधुकर। और जब वे भारत से निकलकर जब वे मॉरिशस पहुँचे थे, वहाँ पर हिंदी भाषा के विकास के लिए उन्होंने प्रयाण आदि किए थे। तो उनकी दो पंक्तियों से मैं अपने विचार आपके सामने रखूँगी। उन्होंने कहा था, जय कल्याणी हिंदी बोलो, जय बोलो जय हिंदी, मधुर भाषिनी हिंदी बोलो, जय बोलो जय हिंदी, हिंदी का जो आदर करता रक्षा करती हिंदी, हिंदी का जो सम्मान बढ़ाता मान बढ़ाती हिंदी, हिंदी पर जो बलि हो जाता प्राण बचाती हिंदी, और हिंदी मानवता की भाषा मोक्ष दिलाती हिंदी। ये शब्द अपने में ही पूरा संचय कर चुके हैं कि हमें हिंदी क्यों पढ़ना है, हिंदी से हमें क्या प्राप्त होगा, हिंदी से हमारी पीढ़ी को क्या प्राप्त होगा और आने वाली पीढ़ी को क्या होगा। तो पूरा उसकी जो उसका जो महत्व है यहाँ पर स्थापित हो चुका है इन पंक्तियों में। तो मूलतः जब वैश्विक दृष्टि से हम बात करते हैं तो आप सभी परिचित हैं कि अभी तक हमने पूरे विश्व में ग्यारह हिंदी विश्व हिंदी सम्मेलन हो चुके हैं। और जो पहला सम्मेलन हुआ था नागपुर में, उसी समय यह बात छिड़ी थी कि उस समय इंदिरा गांधी जी और हमारे जो प्रधानमंत्री थे मॉरिशस के सर सर शिव सागर रामगुलाम जी, उन्होंने ही परिकल्पना बना ली थी कि एक दिन ऐसा आएगा कि वैश्विक स्तर पर ताकि हिंदी आगे बढ़े उसके लिए एक संस्था का गठन करना होगा। समय लगा, कई वर्ष बीत गए, लेकिन आप सभी जानते हैं उन्नीस सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे से ही मॉरिशस में विश्व हिंदी सचिवालय का काम आरंभ हुआ था। मैं फिर कहती हूँ, आरंभ हुआ था। उसकी पॉलिसी बनाना, भारत सरकार और मॉरिशस सरकार मिलकर उसकी पॉलिसी धीरे धीरे बढ़ने लगी थी। तब औपचारिक ढंग से आ, हमारे माननीय भारत के प्रधानमंत्री जी भी वहाँ आए हुए थे और वहाँ का कार्यारंभ हुआ और इस तरह से वहाँ विश्व हिंदी सचिवालय बना है और सक्रिय ढंग से वह कार्यरत है। अभी हमने कहा ना कि हमें एक सेतु की आवश्यकता है। सेतु की आवश्यकता मतलब कि जो भी कार्यक्रम वैश्विक स्तर पर जहाँ जहाँ हो, हो रहा है उसे कैसे एक जगह पर संचित किया जाए, क्योंकि अगर सभी लोग अलग अलग अपना कार्य करेंगे तो वह जो बंधन और जो वैश्विक एकता होनी चाहिए वह तो नज़र नहीं आएगी। इस दृष्टि से अभी मैं आप सभी से अनुरोध करूंगी, हम सभी तो Facebook से जुड़े हुए हैं, Facebook, Twitter, चारों ओर हिंदी अब तो स्पष्ट ढंग से नज़र आ रही है। आप खाली विश्व हिंदी सचिवालय टाइप कर देंगे तो आपको वह वेबसाइट मिल जाएगा और उस वेबसाइट में जो Facebook पेज भी है उनका, वहाँ आपकी जितनी गतिविधियाँ हैं आप वहाँ भेज सकते हैं। और वहाँ जैसे आप भेजेंगे तो चूंकि अन्य देश, सभी देश उस सचिवालय से जुड़े हुए हैं और यह उनका मंतव्य भी है, उनका मिशन है विश्व हिंदी सचिवालय। और जहाँ तक मुझे याद है जो लोग सम्मेलन में जितने मंतव्य पारित हुए थे और उसमें कहा भी गया था कि वर्धा में एक अंतर्राष्ट्रीय महात्मा गांधी विश्वविद्यालय भी बना है, उसका भी उद्देश्य यही है कि वैश्विक स्तर पर हिंदी के जितनी, हिंदी का चाहे कार्यक्रम हो, हिंदी की भाषा हो, हिंदी का साहित्य हो, उन सभी को एक साथ, एक सामंजस्य के साथ आगे बढ़ाना। तो पहला पॉइंट तो मैं ये कहूँगी, अगर हम वैश्विक स्तर पर हिंदी का प्रचार प्रसार करना चाहें और वह जो एक एकता बंधन है कि सभी अलग अलग काम न करके एक साथ जुड़ें, तो आप सभी को विश्व हिंदी सचिवालय से पहले जुड़ना होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.